Hello everyone, welcome back to my channel my beautiful life is drishani. कैसे हो आप सब? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। गुड इवनिंग गाइस, अभी शाम हो चुका है और अभी से मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। और अभी मेरे हस्बैंड आ गए। और drishani, drishani क्या खा रही हो? क्या खा रही हो? पोटैटो लाइट को बोलती है टैटो लाइट, टैटो लाइट। क्या है? क्या खा रही हो? क्या खा रही हो?
ये खाई है।
चीजू खा रही है। ए, ए, इसका नाम क्या है? Potato light. बोलो तो एक बार, पोटैटो लाइट, टैटो लाइट। <laughs> तो हस्बैंड मेरे ढेर सारी सब्जियां लेकर आए हैं। आज है सैटरडे और चिकन भी लेकर आए हैं। तो अभी मैं चिकन बनाने जा रही हूँ, चिकन करी और ढेर सारी सब्जियां यहाँ पे हैं। इतनी सारी सब्जी क्या क्या है मैं आप लोग को दिखाती हूँ। और देखिए गाइज, मेरे सारे किचन उसी तरह पड़े हुए हैं क्योंकि मैं दोपहर में सो गई थी, खाना खाई मॉर्निंग में। एक ब्लॉग कल का ही महाशिवरात्रि वाला ब्लॉग था तो वही मैं एंड की हूँ। उसके बाद मैं सो गई हूँ। सो के उठी हूँ दो बजे। उस वक्त से मैं इसी तरह लेजी की तरह बैठी हुई हूँ। थोड़े बहुत कोई कोई अलग अलग काम किए हैं। drishani मेरे पूरे घर में सामान फैला के रखी थी तो उसे मैं समेटी हूँ, झाड़ू लगाई हूँ। और अभी मेरे सारे किचन में किचन फैले हुए हैं, सारे बर्तन पड़े हुए हैं। तभी मैं जा रही हूँ, ये सब करती हूँ, किचन क्लीन करती हूँ, चाय बनाऊंगी। हस्बैंड आ चुके हैं तो चाय, मतलब चाय बना के पीते हैं अभी हम लोग। और इसके बाद चलिए मैं मिलती हूँ, मैं अपना काम स्टार्ट करती हूँ। मिलती हूँ थोड़ी देर बाद आप लोगों से।
सो गाइज़ मेरे सारे काम ख़त्म हो चुके हैं और अभी हम लोग चाय भी पी लिए हैं। तो मैं किचन क्लीन भी कर ली हूँ और बर्तन भी मैं धो के रख लिए थे, तो वो बर्तन मैं अभी लगा रही हूँ। तो आधा घंटा पहले मैं धोई थी और अभी मैं डिनर की तैयारी करूँगी। तो डिनर में आज बनाने वाले हैं चिकन करी। तो चिकन लेकर आए थे मेरे हस्बैंड, तो अभी मैं वहीं सारे बर्तन लगा देती हूँ। उसके बाद मैं चिकन धो लूँगी और उसके बाद मैं लगे हाथ मतलब डिनर भी बना लूँगी। तो बहुत सारे क्वेश्चन है लोगों का जो कि मैं दे नहीं पा रही हूँ। तो जैसे कि सबसे पहले तो मैं सारी कलेक्शन वीडियो शेयर की थी, तो आ, मतलब कमेंट आया था आप लोगों का कि मैं ब्लाउज भी अपना दिखाऊँ, ब्लाउज शेयर करूँ। तो हमारे पास ज़्यादा ब्लाउज कलेक्शन नहीं है, लेकिन फिर भी मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। तो मैं सोची थी कि वो वीडियोस मतलब शूट करूँगी, थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही है, नहीं कर पा रही हूँ। तो गाइज़ एक दो दिन आप टाइम दे दे सकते हो मुझे, मैं सबकी रिक्वेस्ट पूरी करूँगी क्योंकि थोड़ी बहुत सी प्रॉब्लम तो हो ही जाती है ना। मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि आप लोग की सारे रिक्वेस्ट पूरी करूँ और बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट भी है जो कि मैं अभी तक पूरी नहीं कर पाई हूँ, तो मैं धीरे धीरे सारे करूँगी। और आज है मंडे, मैं अभी एडिट कर रही हूँ वीडियो, और कल संडे को मेरे वन थाउजेंड सब्सक्राइबर पूरे हो गए। तो गाइज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, ये आप लोगों के बिना नहीं हो पाता। आप लोग मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किए हो और इसी तरह सपोर्ट करते रहिएगा।
सच में मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि मेरी यूट्यूब फैमिली वन थाउजेंड की हो चुकी है। इतनी बड़ी खुशी मुझे मिली है ना कि मैं आप लोग को बता नहीं सकती हूँ। तो मैं तो खुश हूँ बहुत और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी बहुत ज़्यादा खुश होंगे। तो गाइज़ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना आप लोग खुश हो या नहीं। और थोड़े बहुत रिप्लाई भी मैं देना चाहती हूँ आप लोग के कमेंट का। तो बहुत सारे कमेंट आए हुए थे मुझे कि दीदी आप बंगाली हो क्या? तो मैं बंगाली नहीं हूँ, मैं साका पोला पहनती हूँ तो आप लोग को लगता है कि मैं बंगाली हूँ, लेकिन मैं बंगाली नहीं हूँ। और मेरे हस्बैंड असम से है, मेरा ससुराल असम में है और मैं बिहार में पली बड़ी हूँ। तो मेरी पैदाइशी बिहार में ही हुई है और मेरी पूरी फैमिली बिहार में ही रहती है। तो मैं बंगाली नहीं हूँ, लेकिन हम लोग साका पोला पहनते हैं और बहुत ही महत्व रखते हैं साका पोला का, क्योंकि एक सुहागन का ये मतलब निशानी होता है, तो हम लोग भी पहनते हैं। और आप लोग को ये भी लगता है कि हमारी शादी लव मैरिज है या अरेंज मैरिज है। तो मैं अपनी मैरिज स्टोरी जब शेयर करूंगी ना तो आप लोग को पूरा डिटेल्स में बताऊंगी कि हमारी शादी लव मैरिज है या अरेंज मैरिज है। ऐसे तो अगर मैं बोलूँ तो हमारी शादी बहुत डेंजरस शादी हुई थी, तो उसके लिए तो आप लोग को वेट करना पड़ेगा गाइज मेरी मैरिज स्टोरी सुनने के लिए। तो मैं बहुत जल्दी अपनी मैरिज स्टोरी भी बताऊंगी आप लोगों को, तो आप लोगों को पूरा पता चल जाएगा, क्योंकि मैं भी चाहती हूँ कि मैं अपने बारे में सारे चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करूँ ताकि आप लोग मुझे बहुत अच्छे से जान पाओ। तो आप लोगों से बातें करते करते मैं मैं चिकन भी धो ली हूँ और यहाँ पे मैं चिकन फ्राई करने के लिए भी डाल दी हूँ। और गाइज यहाँ पे मैं प्याज भी छील रही हूँ, लहसुन भी छील रही हूँ और जब तक चिकन फ्राई होंगे तब तक ये सब मैं छील कर काट लूँगी। और मैं फ्राई करके ही चिकन बना रही हूँ। तो इसकी रेसिपी मैं पहले भी शेयर की थी, तो मैं फिर से शेयर कर देती हूँ आप लोग के साथ। तो मैं हमेशा इसी तरीके से बनाती हूँ, ज़्यादा मैं इसी तरीके से बनाती हूँ, बहुत ज़्यादा पसंद है हम लोगों का इस तरीके से चिकन खाना। तो बहुत कम है जो मैं किसी और तरीके से बनाती हूँ और मैं सोचती हूँ कि थोड़ा सा मैं अलग डिफरेंट तरीके से बनाऊँ, लेकिन मेरे हस्बैंड खाना पसंद नहीं करते, इसलिए मैं ट्राई भी नहीं करती हूँ। तो बहुत सारे लोग चिकन में आलू डाल के बनाते हैं, जो लोग उड़ीसा से होते हैं, बंगाली होते हैं, वो लोगों का चिकन करी में आलू डाला रहता है, मतलब वो लोग आलू डाल के बनाते हैं। तो मैं तो कभी ट्राई भी नहीं की हूँ, लेकिन सोचती हूँ कभी ट्राई करके देखूँगी कि आखिर टेस्ट लगता कैसा है। तो एक बार तो ज़रूर मैं बनाकर खाऊँगी। और यहाँ मेरे चिकन फ्राई हो गए थे, तो सेम ऑयल में थोड़ा सा मैं ऑयल और डाली हूँ और उसमें मैं डाली हूँ लहसुन, चार पांच लहसुन की कलियाँ, और उसके बाद लाल मिर्च डाली हूँ और यहाँ पे मैं तेज़पत्ता डाली हूँ और ये थोड़ा सा ब्राउन हो गया। उसके बाद इसमें मैं प्याज ऐड कर दी हूँ। प्याज को भी हाई फ्लेम पे मतलब भून लेंगे, ब्राउन कर लेंगे, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा थोड़ा सा मेरा क्लिप मिस हो गया था, जिसके वजह से मैं आप लोग को इस तरह बता रही हूँ। तो देखिए बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं प्याज और उसमें मैं अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दी हूँ और थोड़ा सा पानी भी डाल दी हूँ। और उसके बाद साथ ही साथ मसाले ऐड कर दूँगी। तो धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और और जीरा पाउडर और काली मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे और नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे और मसाले को बहुत अच्छे से भून लेंगे। तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे मसाले को, थोड़ा सा ढक के भूनेंगे ताकि मसाला बहुत अच्छे से भून जाए, प्याज जो है पूरे अच्छे से गल जाए। तो मसाला जब अच्छे से भुना जाएंगे, गल जाएंगे, तो उसमें मैं डाल दूँगी चिकन जो फ्राई किया हुआ है। और चिकन को भी मैं दो से तीन मिनट तक मैं भून लूँगी मसाले के साथ। तो दो से तीन मिनट तक मैं मसाले अच्छे से भूनी थी। उसके बाद इसमें मैं चिकन ऐड कर दी हूँ और दो से तीन मिनट तक मैं मीडियम फ्लेम पे मसाले को भी मैं भून लूँगी चिकन के साथ अच्छे से, ताकि चिकन के अंदर भी थोड़ा सा मसाले का फ्लेवर चला जाए। तो देखिए बहुत अच्छे से चिकन भुना गए थे। तो मैं इसमें से थोड़ा सा भुना हुआ चिकन भी निकाली हूँ खाने के लिए। तो मुझे भुना हुआ चिकन बहुत ज़्यादा पसंद है और मेरे हस्बैंड को भी। तो सैलेड बनाऊंगी अभी और उसके साथ हम लोग खाएंगे। और मसाले जब भुना गए थे उसमें मैं पानी ऐड कर दी हूँ। तो जितना ग्रेवी चाहिए उतना पानी ऐड कर सकते हो। तो मैं ग्रेवी कम बना रही हूँ क्योंकि रोटी के साथ खाने वाले हैं, तो रोटी मैं बनाऊँगी। और इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर ऐड करूँगी और ये चिकन करी सिंपल सा बन के रेडी हो चुका है। और यहाँ देखिए चिकन फ्राई किया हुआ मैं निकाली थी और यहाँ पे है सैलेड जो मेरे हस्बैंड बना के रखे थे, तो उनको ही मैं बोलती हूँ बनाने के लिए। और drishani को देखो, ये इनको drishani को खीरा बहुत ज़्यादा पसंद है तो वो खा रही है।
सो गाइस, अभी मैं डिनर कर चुकी हूँ और अभी हम लोग जा रहे हैं सोने। ऐसे भी टाइम ज़्यादा हो चुका है, ग्यारह बज चुका है। और कल मुझे जाना है ग्रोसरी शॉपिंग शॉपिंग के लिए डी मार्ट। तो कल भी मुझे सारे काम जल्दी जल्दी ख़त्म करने पड़ेंगे। और कल है संडे, तो कल मैं जाऊंगी ग्रोसरी लाने। मेरे घर की ग्रोसरी पूरे ख़त्म हो चुके हैं। तो गाइस चलिए मैं मिलती हूँ आप लोग से मॉर्निंग में। अभी के लिए bye bye, good night, sweet dream. अब बोलो। हे गाइस, गुड मॉर्निंग। और आज है संडे और अभी हम लोग ब्रेकफास्ट कर लिए हैं। मैं पूरी बनाई थी, हस्बैंड के लिए रोटी बनाई थी और रात का चिकन करी था तो हस्बैंड मेरे खा लिए। हम लोग पूरी खाए हैं ना drishani. और drishani मेरी रेडी हो गई है और अभी हम लोग जा रहे हैं डी मार्ट और सोचे हैं कि आज मॉर्निंग में ही जाके लाते हैं क्योंकि शाम को ना बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाता है। आज है संडे, संडे के दिन ऑलरेडी बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है। तो ग्यारह बज चुका है, अभी हम लोग जस्ट निकल रहे हैं। तो चलिए ग्रोसरी तो लाना ही पड़ेगा, ग्रोसरी मेरे ख़त्म हो चुके हैं और वैसे भी होली आ रही है तो होली के भी हम लोग शॉपिंग कर लेंगे थोड़ी बहुत। तो जो भी मतलब होली के दिन रुको ना बेटा, ज़्यादा कोई शॉपिंग तो करना नहीं है, थोड़ी बहुत करना है क्योंकि ग्रोसरी अभी भी मेरे घर में पड़ा हुआ है, थोड़ा बहुत ही लाना है। जो जो सामान घटा हुआ है वही मैं लेकर आऊँगी। तो मैं हमेशा दो मंथ का लेकर आती हूँ, लेकिन अभी दो मंथ नहीं हुआ है, अभी पंद्रह दिन कम है। तो मतलब थोड़ा बहुत रहता है ना ग्रोसरी, तभी मैं लेकर आ जाती हूँ दोबारा से, पूरा से खाली नहीं करती हूँ। तो गेहूँ नहीं लाना है, चावल उवल लाना है। तो चलिए गाइस चलते हैं और आने के बाद मैं आप लोगों से मिलती हूँ गाइस, क्योंकि अभी मैं रेडी हो चुकी हूँ, मैं भी रेडी हो चुकी हूँ, drishani भी मेरी रेडी हो चुकी है और मेरे हस्बैंड भी रेडी हो चुके हैं। तो अभी निकल रहे हैं।
और इनके पीछे शिल्पकारों की साधना, लगन और
देखिए यहाँ पे है। गुड मॉर्निंग।
Good morning.
अपने हुनर के प्रति प्रेम की कहानियां भी बहुत ही इंस्पायरिंग।
तो अभी न्यूज चल रहा है मेरे घर में, आप देख सकते हो।
हुनर हाट में।
एनी टाइम न्यूज देखते रहते हैं। <laughs> मुझे न्यूज देखना बिल्कुल पसंद नहीं है, मेरे हस्बैंड को पसंद है। तो खैर जेंट्स लोग ज्यादा देखता है, है ना। तो चलिए गाइस मिलती हूँ थोड़ी देर बाद आप लोगों से।
सो गाइस हम लोग यहाँ पॉपकॉर्न बैठ के खा रहे हैं और एक मैंने लिया है फैमिली पैक, इसे पैक करवा ली हूँ, और एक लिया है सादा खाने के लिए, है ना drishani? हम्म। सो गाइस अभी हम लोग घर आ गए हैं और देखिए इतने सारे ग्रोसरी लेकर आ गए हैं हम लोग। और ये अभी है इतने सारे ग्रोसरी। मैं आप लोग को बाद में दिखाती हूँ कि मैं इस मंथ ग्रोसरी क्या क्या लाई हूँ। बहुत थोड़ा सा चेंज रहता ही है हर मंथ, मतलब कुछ ना कुछ चेंज तो रहता ही है। तो जो घर पे बचा हुआ था, जो भी सामान था वो मैं नहीं लेकर आई हूँ, और मतलब जो घटा हुआ था वो लेकर आई हूँ, और एक्स्ट्रा भी कुछ कुछ चीजें लेकर आई हूँ, जैसे कि होली आने वाला है। तो चलिए गाइस अभी मैं जा रही हूँ लंच बनाने, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है, दो बज चुका है और अभी हम लोग ब्रेकफास्ट करके ही गए थे। तो लंच बनाते हैं, खाते हैं, फिर उसके बाद आप लोगों से मिलते हैं गाइस बाद में, बाद में नहीं शाम को। हे गाइस गुड इवनिंग। और अभी मैं आप लोगों को दिखाने जा रही हूँ कि मैं क्या क्या ग्रोसरी लेकर आई हूँ। तो इस बार बहुत सारे आ, मतलब चीजें घर में पड़े हुए थे तो वो सब मैं लेकर नहीं आई हूँ। जो चीजें मुझे जरूरत थी वही लेकर आई हूँ, और काफी सारे फिर भी लेकर आ गए। अगर आप जाते हो ना डीमार्ट तो लिस्ट तो मैं बना के लेकर जाती हूँ कम, लेकिन <laughs> जाने के बाद एक एक चीज एक एक चीज देखते जाती हूँ और पूरे ले लेती हूँ और फिर से उतना ही आ जाता है। तो अभी मैं ना गेहूं नहीं लेकर आई हूँ क्योंकि गेहूं मेरे पड़े हुए हैं, और मैं सिर्फ चावल की चावल की बोरी लेकर आई हूँ पच्चीस के जी का। तो अभी मैं चेंज करके लाई हूँ, पहले मैं इकोनॉमिक चावल ले, लेकर आती थी, तो ये है इकोनॉमिक चावल। तो इस बार मैं एच एम टी को एच एम टी कोलम लेकर आई हूँ। तो पहले हम लोग यही राइस खाते थे, लेकिन बीच में मैं चेंज की थी ये वाला राइस की खा के देखती हूँ ये कैसा है। लेकिन इससे ज्यादा बेटर ये है क्योंकि ये ना बहुत खिला खिला चावल बनता है और ये थोड़ा सा ना गीला टाइप का होता है, तो इसलिए मुझे ये चावल बिल्कुल पसंद नहीं आया। लेकिन खाने में टेस्ट तो खैर बहुत ही अच्छा है। और ये है पच्चीस के जी का एच एम टी कोलम राइस। और ये है मेरी drishani के लिए मुरमुरा। <laughs> तो आ?
कुरमुरा कुरमुरा।
कुरमुरा बोलते हैं और हम लोग इसको मुरमुरा बोलते हैं। इसमें लिखा है कुरमुरा, लेकिन गांव में तो इसे मूड़ी भी बोलते हैं। तो ये drishani का कुरमुरा, और मैं एक बार बड़ा सा पैकेट लेकर आई हूँ क्योंकि उसको खाना ज्यादा पसंद है और बच्चे को खिलाना चाहिए। इससे ना आ, बच्चे को भूख लगता है, आ, मतलब भूख बढ़ती है, तो इसलिए खिलाना चाहिए बच्चे को। तो मैं लेकर आ गई एक पैकेट। और मेरे मैं व्हाइट टोन पाउडर लगाती हूँ, तो ये मैं एक व्हाइट टोन पाउडर लेकर आई हूँ, खत्म हो गए थे मेरे। और यहाँ है drishani का ए बी सी डी का कुछ मतलब पढ़ने के लिए मैं लेकर आई हूँ। इसके पीछे स्लेट भी दिया हुआ है, तो मुझे अच्छा लगा है तो मैं ले ली हूँ। तो एक ये लेकर आई हूँ और जल्दी जल्दी मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। ये है ब्रिटानिया का टोस्ट,
पहले उसको
ये है drishani का चोकोस, और ये है क्रैक जैक बिस्किट, और धारा ऑयल, मस्टर्ड ऑयल हम लोग खाते हैं धारा का, तो तीन पैकेट में लेकर आई हूँ। एक पैकेट अभी घर पे है और रिफाइंड ऑयल नहीं लाई हूँ क्योंकि रिफाइंड ऑयल घर पे पड़ा हुआ था, तो तीन पैकेट है। और एक है टिश्यू पेपर, और मैं एक माजा लेकर आई हूँ, और ये एक लेकर आई हूँ स्प्राइट, और यहाँ पे है कोकम शरबत, मेरे हस्बैंड का फेवरेट <laughs> कोकम शरबत, तो ये एक लेकर आई हूँ।
कोकम शरबत।
और उसके बाद यहाँ है झंडू झंडू बाम। ये बहुत जरूरी रहता है हम लोगों को, हमेशा जरूरी रहता है झंडू बाम का। हम लोग रोज रात को झंडू बाम लगा कर सोते हैं, इसलिए जल्दी खत्म हो जाता है। और यहाँ है एक पैकेट मखाना, और ये मोनाको बिस्किट drishani का फेवरेट बिस्किट है, नमकीन। और इसके बाद एक है न्यूट्रेला का पैकेट, एक घर पे था तो मैं एक ही पैकेट लेकर आई हूँ। टिशू टिशू टिशू। तो ये है खजूर, और सच में हम लोगों का फेवरेट ही है, हस्बैंड का भी फेवरेट है, मेरा भी फेवरेट है, drishani का भी फेवरेट है, हम लोग खाते हैं खजूर। तो गाइस ये है सोडा, और ये कोकम शरबत में डाल के पीने के लिए लाए हैं। और टिशू हट जाओ। और ये है मैगी एक पैकेट, और केचप है, मैं ये छोटा वाला पैकेट ही लेकर आती हूँ, दो पैकेट। कहाँ रखी drishani? एक पैकेट ये लेकर घूम रही थी। और यहाँ है अगरबत्ती दो पैकेट, डेटॉल साबुन, हाँ एक पैकेट यहाँ है, और एक पैकेट मैंने लिया है बेल सरफ, और ये है आ, मैदा, मैं दो पैकेट लेकर आई हूँ।
तो गाइस ये बासमती चावल, और मैं एक मतलब ये कितना है, ये डेढ़ के जी है और डेढ़ के जी और है, तो मैं तीन के जी इस बार लेकर आई हूँ, थोड़ा ज्यादा लेकर आई हूँ। और एक पैकेट है चना, एक पैकेट चना का था घर पे, इसलिए मैं नहीं लेकर आई हूँ। तो ये भी है बासमती राइस डेढ़ के जी, तो तीन के जी मैं बासमती राइस लेकर आई हूँ अलग से। देख लो गाइस कैसे करती है drishani, आप देख सकते हो। और ये है मूंगफली, और यहाँ है मसूर दाल, ये है मूंग दाल। तो दाल भी घर पे था तो इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा सा ही लेकर आई हूँ, क्योंकि ज्यादा दिन हो जाता है ना तो उसमें कीड़े लग जाते हैं। और एक है जीरा पैकेट, एक है बेसन का पैकेट, और यहाँ पे है तूर दाल यानी अरहर का दाल, और यहाँ पे है इसको उड़द दाल है, ये शक्कर चीनी, और यहाँ भी है उड़द दाल। तो ये मैं ब्लैक वाला लेकर आई हूँ, छिलके वाला, तो इसका दाल बनाने के लिए। और ये भी है, तो अभी आ रहे हैं ना आ, क्या बोलते हैं होली, होली के दिन हम लोग दही बड़ा खाते हैं, तो इसलिए मैं लेकर आई हूँ थोड़ा ज्यादा। और ये है मटर, एक पैकेट, एक पैकेट घर पे था तो एक ही पैकेट लेकर आई हूँ। <laughs> और गाइस ये है एक और राइस, तो ये राइस में थोड़ा मतलब मोटा मोटा वाला राइस आता है ना, वो मैं लेकर आई हूँ। इसका मैं पिसवाऊंगी, आटा बनवाऊंगी इस राइस का, तो इसलिए मैं लेकर आई हूँ। तो ये दो के जी है। बस खत्म हो गई मेरी ग्रोसरी। सो गाइस देखिए ये है मेरी monthly grocery shopping haul. तो इतने सारे तो लगते ही है हर मंथ, और हर मंथ का नहीं है, ये दो मंथ का है, इतना भी हम लोग नहीं खाती हूँ गाइस। <laughs> और ऑलरेडी घर में पड़ा है और भी चीजें, जो चीजें पड़ा था वो मैं लेकर नहीं आई हूँ, जो जो घटा हुआ था वही मैं लेकर आई हूँ। और जैसे कि होली आ रही है तो होली के लिए भी कुछ चीजें मैं लेकर आ गई हूँ, मैदा, शक्कर थोड़ा सा मैं ज्यादा लेकर आई हूँ, और क्योंकि होली के दिन कुछ कुछ बनते हैं ना पकवान, इसलिए। और drishani के लिए मैं ढेर सारे चॉकलेट लेकर आई थी, लेकिन अभी मैं छुपा के रखी हूँ, क्योंकि drishani एक बार अगर देख लेती है ना कोई भी चीजें तो उसे पूरा खा कर ही मानती है। सो गाइस जितनी भी ग्रोसरी मैं लेकर आई थी वो सारे मैं दिखा चुकी हूँ, और इसके पहले भी मैं एक grocery shopping haul में वीडियो शेयर की थी, चाहे तो आप वो भी देख सकते हैं। इसके पिछले मंथ का ही है वो वीडियो। और आ, मैं कल आप लोगों मतलब नेक्स्ट ब्लॉग में मैं दिखाऊंगी कि मैं अपने ग्रोसरी को किस तरह से ऑर्गेनाइज करके रखती हूँ, तो वो मैं नेक्स्ट ब्लॉग में दिखाऊंगी। तो गाइज इस ब्लॉग को भी मैं यहीं पे एंड करूंगी और मैं मिलती हूँ आपसे एक नए ब्लॉग के साथ। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और पास में जो बेल आइकन बटन होता है उसे भी क्लिक कीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और मेरी वीडियो सबसे पहले आप देख पाए। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching, good night, sweet dream, bye bye. कान फट जाएगा इसका बाय बाय सुन के।